ये आपका हिंदी फाउंडेशन कोर्स का प्रीवियस ईयर Question Paper है और जो भी यूनिवर्सिटी में आप पढ़ रहे हैं, डजेंट मैटर, BA कर रहे हैं, Bsc कर रहे हैं, BCom कर रहे हैं, अगर फाउंडेशन कोर्स में आपका हिंदी भाषा का एग्ज़ाम लगा हुआ है फ्रेंड्स, तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा, बहुत ही ज़्यादा आप कह सकते हैं हेल्पफुल है। आज आपके 100% में 80% आज इसी पेपर से मैं आपके एग्ज़ाम के सारे क्वेश्चन को 80% डिस्कस कर दूंगा। यहाँ से आपको 80% तक स्कोर इसी पेपर के माध्यम से और कुछ नए पैटर्न्स क्वेश्चन मैं डिस्कस कर दूंगा, उसको आप नोट डाउन कर लीजिएगा ताकि आप उसका बेनिफिट डायरेक्ट एग्जाम में प्राप्त कर सकें और अपने फ्यूचर को सिक्योर कर सकें और अपने फ्यूचर को बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग और बेस्ट कर सकें। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, टाइम को ना वेस्ट करते हुए। मैं एक डिस्क्लेम, डिस्क्लेमर देख, देना चाहता हूँ, जो भी स्टूडेंट इस वीडियो को देख रहे हैं थोड़ा भी स्किप मत करिएगा, ताकि ऐसा ना हो कि आपको एग्ज़ाम में वही क्वेश्चन आपके एग्ज़ाम में आ जाए जो बातें हमारी आप स्किप करके यहाँ जा रहे हैं। इसलिए कोई भी सिंगल बातों को भी स्किप ना करें, जो पेपर के अलावा जो भी हमारी बातें हो रही हैं आप उसको नोट डाउन करते चलिए ताकि उसका बेनिफिट आप डायरेक्ट एग्ज़ाम में प्राप्त कर सकें। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ये पेपर देखिएगा, इसका पूरे क्वेश्चन का सोल्यूशन का वीडियो मैं कमेंट सेक्शन में लगा दूंगा, आपके बिना कहने पे वहाँ पे वीडियो आपको मिल जाएगा इसका पूरा आंसर का। उससे पहले आप क्वेश्चन देख लीजिए। जैसे पल्लवन है, आपका यूनिट 1 में पल्लवन टॉपिक है। पल्लवन का आपका किस टाइप से पल्लवन का क्वेश्चन बनेगा लिखिएगा, ध्यान से सुनिएगा। जैसे आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में अभी जो आज का पेपर है इसमें आया है कि पल्लवन का अर्थ परिभाषा देते हुए पल्लवन की विधि बताइए, ऐसा क्वेश्चन आ सकता है। या इसमें एक ट्विस्ट एग्जामिनर कर सकता है। जैसे पल्लवन टॉपिक है उसी में से कुछ वर्ड उठा लेगा और उस वर्ड में बोलेगा कि इसको, इस वर्ड को पल्लवित करके लिखिए। उसी पल्लवन टॉपिक से आपका कुछ प्रॉपर लाइन उठा लेगा, 4-5 लाइन 6 लाइन बस इतना उठाएगा और उठा के ला के रख देगा। अगर एग्जामिनर अगर नया पैटर्न क्वेश्चन बनाया तो फिर उसमें बोलेगा इस पल्लवन टॉपिक से आप पल्लवित करिए, बस इतना पूछ सकता है। या पल्लवन का महत्व विशेषता पूछ सकता है, बस इसके अलावा और कोई क्वेश्चन पल्लवन से नहीं बनेगा। अनुवाद क्या है या अनुवाद से आशय पूछ सकता है, या अनुवाद के प्रकार बताते हुए अच्छे अनुवादक के गुण लिखिए, ये क्वेश्चन पूछ सकता है। या इसी में एग्जामिनर आपका एक लैंग्वेज छेड़ सकता है कि अनुवादक से आप क्या समझते हैं या अनुवाद से आप क्या स्पष्ट करते हैं, उसका मूल भाव बताइए या इसकी विशेषता बताइए, बस ऐसा पैटर्न हो सकता है। इसके अलावा और कोई पैटर्न इसमें नहीं बनेगा। नेक्स्ट है आपका एक टोकरी भर मिट्टी की कहानी का सारांश लिखिए या इसके मूल भाव बताइए, ऐसा क्वेश्चन आ सकता है बस।
नेक्स्ट है क्वेश्चन, कहानी के तत्वों के आधार पर जो बड़े भाई साहब हैं उनकी कहानी की समीक्षा लिखिए या उसके मूल भाव लिखिए, ऐसा क्वेश्चन हो सकता है। क्लियर? जो भी क्वेश्चन बन सकते हैं नए पैटर्न से, सारे क्वेश्चन के साथ क्लियर करते चल रहा हूँ ताकि आपको डाउट ना हो। जितने भी क्वेश्चन करा रहा हूँ सारे क्वेश्चन आप अच्छे से कवर करके जाएंगे तो 80 प्लस के लिए आपको स्कोर यहीं से हो जाएंगे और 20 प्लस जो आपका शेष बच रहा है उसका भी मैं डाउट क्लियर करूँगा और वो 20% आपका जो है पूरा डाउट्स मैं क्लियर करूँगा, पूरा स्टडी मटेरियल भी दूंगा। चलिए आगे बताते हैं। जो संक्षेपण होता है आपका, ये भी इम्पोर्टेंट है, सारी यूनिवर्सिटी में अभी आ रहा है, चाहे आप BA कर रहे हैं, bsc, BCom फाउंडेशन कोर्स में इंक्लूड है, तो आप इसमें लिखिएगा एग्जामिनर क्या क्वेश्चन छेड़ सकता है कि संक्षेपण से आपका क्या अभिप्राय है। जो आप डिफिनीसन इसका संक्षेपण का याद किए हैं उसी को आप लिख सकते हैं। और नेक्स्ट आपका जैसे संक्षेपण की विशेषता एवं महत्व बताइए, यहीं पे आप विशेषता की जगह वो क्षेत्र पूछ लेता है, बस इतना पैटर्न चेंज कर सकता है बस। नेक्स्ट है, जैसे इसमें दिया गया है हिंदी में 8 वर्ड मैं दे रहा हूँ, मतलब इंग्लिश में 8 वर्ड दे रहा हूँ, उनका हिंदी बताइए। वेरी इजी जी वर्ड रखेगा उसमें आप कॉमनली जो हम, हम, हम लोग आप दिन दिनचर्या में अपने इंक्लूड बातें रहती हैं वही सब रखता है। जैसे कारपेंटर हमारा पेंटर्स हो गया ना, जो कारपेंटर्स होता है नॉर्मल है, जूनियर जो होता है सब नॉर्मल नॉर्मल वर्ड है। कलर के इजीली आप इसका हिंदी एक्ट हो गया, डिजिट हो गया, हाई कोर्ट हो गया, कंप्यूटर हो गया, जर्नलिस्ट हो गया, टेंडर हो गया। आप देखिए इसमें सारे वर्ड इजी हैं, कई सारे वर्ड दिए हैं, आपको 8 करना है, पूरे नहीं करना, आपको 8 ही इसमें से छांटना है। जो आपको 8 आ रहे हैं वही 8 आप करके आगे बढ़ जाएंगे, क्योंकि कई सारे वर्ड होंगे, आप आसानी से इसमें से 8 वर्ड चुन पाएंगे। हमारे दिनचर्या में यूज़ होने वाले ही वर्ड होते हैं। फ्रेंड्स, अगर आप BA कर रहे हैं, Bsc कर रहे हैं, BCom कर रहे हैं, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि किसी भी यूनिवर्सिटी का पेपर हो तो आपका उसका जो है सोल्यूशन के साथ साथ उसका जो सही डायरेक्शन हो, एग्ज़ाम में जो पैटर्न्स बन रहा है उसको पता चल सके और आप उसको सही टाइम पे एनालिसिस करके जाएं ताकि आप उसका एग्ज़ाम में बेनिफिट प्राप्त करें। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, जागो एक बार फिर, जो जागो एक बार कविता का जो भाव सौंदर्य है उसको स्पष्ट करना, इसको देख लीजिएगा। जो हमारे एकांक श्रीवास्तव जी हैं उनकी कविता का जन्मदिन का सार अपने शब्दों में लिखना है। बस जो क्वेश्चन का पैटर्न चेंज करेगा एग्जामिनर उसको मैं डिस्कस करूंगा, उसको आप अलग से नोट डाउन कर लेना। बाकी इस सारे वीडियो के क्वेश्चंस को हम सोल्यूशन फॉर्म में एक वीडियो कमेंट सेक्शन में लगा रहे हैं, वहाँ से आप देख सकते हैं। नेक्स्ट है आपको इसमें से शुद्ध रूप लिखना है, ठीक है। कोई आठ, कई सारे वर्ड हैं, आपको आठ ही इसका शुद्ध रूप लिखना है, ठीक है।
आप इसमें देख लीजिए जो है, इसमें आप सिंपली जैसे कई सारे वर्ड ऐसे हैं जो बहुत ही ज़्यादा ईजी हैं, सिंपली अपने दिनचर्या में आप पोस्टर्स, बैनर्स, अपने बुक्स वगैरह में आप देखते रहते हैं, तो इसको आप इजीली आप कर पाएंगे। बाकी सोल्यूशन के वीडियो में आपको मिल ही जाएगा इसका सोल्यूशन वीडियो। आपको आठ करना है, इसमें दस बारह दिए हैं तो आप आठ निकाल पाएंगे। इसमें जो ए आप अनेकार्थी शब्द देख रहे हैं, आप कोई आठ को करना है, कई सारे आपके अनेकार्थी शब्द हैं, कोई आठ कर सकते हैं। जैसे गुरु का क्या क्या हो सकता है चीज़ें, उसको लिखना है। अनेकार्थी शब्द मतलब अनेक शब्दों के लिए एक शब्द। हार हो गया, पानी हो गया, धन हो गया, कनक हो गया, आम हो गया, उत्तर हो गया, इसमें से आपको आठ ही करना है। नेक्स्ट है आपका भोला राम का जीव पाठ जो है में निहित व्यंग पर प्रकाश डालिए। या पूछ सकता है भोला राम के जीव के बारे में किस हरि हरिशंकर परसाई ने, जो भी राइटर ने इसके बारे में बताया था। भोला राम एक साधारण व्यक्ति था जो अपने, मैं छोटा एक साठ में बता रहा हूँ, भोला राम एक बहुत ही साधारण व्यक्ति था जो अपने कामकाज के लिए दफ्तर का चक्कर बार बार लगाता था, पेंशन के लिए वो अवकाश ग्रहण किया था, वो बार बार चक्कर लगाया करता था ऑफिस का अपने पेंशन के लिए, लेकिन उसका काम दफ्तर में नहीं होता था। तो राइटर बोलना चाह रहा है कि आजकल जो है कोई भी दफ्तर, सरकारी दफ्तरों में बिना घूस के कोई भी काम नहीं किए जाते हैं। भोला राम दहरा जो है साधारण व्यक्ति, घूस चंदा अपना कुछ दे नहीं पा रहा था, जिस कारण वो अपने काम के लिए बार बार चक्कर लगा रहा था। कुछ कहानी का मूल भाव ऐसा है, आप पूरी कहानी ज़रूर पढ़िएगा, बहुत ही अच्छी कहानी है, याद हो जाएगा एक बार में। ये रिपीटेड क्वेश्चन है, आप फिर एक मार्क्स पा जाएंगे। जीप पे सवार जो इलिया है, इस पार्ट का सारांश लिखना है या इसके भाव को स्पष्ट करना है, बस ऐसा क्वेश्चन बन सकता है। नेक्स्ट है आपका यूनिट फोर से मानक भाषा का अर्थ स्पष्ट करो या इसकी परिभाषा लिखिए या मानक भाषा के लक्षण और विशेषता बताइए, बस ऐसा ही पैटर्न्स बनेगा। नेक्स्ट है आपका मानक भाषा, अमानक भाषा, उपमानक भाषा कुछ समझाइए, कुछ ऐसा ही क्वेश्चन बनेगा। इस सारे क्वेश्चन का सोल्यूशन वीडियो के कमेंट सेक्शन में लगा, वहाँ मिल जाएगा। बाकी मैं इसका पीडीएफ भी अपने Telegram Channel पे डाल दूंगा, लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में है टेलीग्राम का, वहाँ से आप ज्वाइन कर सकते हैं। हमसे आप बात करना चाहते हैं, कोई भी डाउट है आपके, तो टेलीग्राम पे जाइए, ज्वाइन करिए और वहाँ हमें जो है पर्सनल ओनर का ऑप्शन होगा, वो ओनर पे जाके वहाँ से आप मेरे को मैसेज कर सकते हैं। पर्सनली अपने यूनिवर्सिटी का सिलेबस सेंड करके आप जो है उससे रिलेटेड वीडियो ले सकते हैं। नेक्स्ट है आपका जो स्वामी विवेकानंद हैं, वो भारत में शिक्षा के प्रचार प्रसार के लिए क्या उपाय सुझाव दिए हैं, उनको समझाना है। बहुत ही अच्छा लगा मेरे को ये जो शिक्षा प्रसार टॉपिक्स था, इसको आप एक बार पढ़िएगा ज़रूर, ये लाइफ से रिलेटेड बहुत ही ज़्यादा रिलेट करती है। ये भी आप फ्री से इजीली मार्क्स पा जाएंगे, बहुत ही जल्दी समझ जाएंगे।
बाकी जो सत्य अहिंसा के संबंध में गांधी जी के विचार थे लिखिए, इसको तो काफ़ी स्टूडेंट जानते होंगे, जो नहीं जानते हैं थोड़ा देख लीजिएगा। चलिए यूनिट फाइव से चलते हैं, जो क्वेश्चन आपके एग्जाम में बन सकते हैं। जो देवनागरी लिपि होती है इसके गुण पर प्रकाश डालिए, या इसकी विशेषता या इसके बारे में पूछ सकता है देवनागरी लिपि के बारे में, बस ऐसा ही क्वेश्चन होगा। बहुत स्टूडेंट डाउट में लगा के रखे हैं, जो कंप्यूटर टॉपिक में इंक्लूड कर दिया किस टाइप का क्वेश्चन आ सकता है, ध्यान से सुनिएगा। कंप्यूटर का परिचय पूछ सकता है या कंप्यूटर के बारे में पूछ सकता है, या इसकी विशेषता, क्षेत्र, महत्व या अनुप्रयोग के आधार पर कंप्यूटर के क्या-क्या कार्य थे पहले, ये पूछ सकता है बस। नेक्स्ट है आपका खास है, जो खचुआ धर्म निबंध का सार लिखना था उसके बारे में निबंध पूछ रहा है, वो लिख सकते हैं, या खचुआ धर्म के जो मूल भाव थे उसको स्पष्ट करना, ऐसा कुछ आ सकता है। जैसे आप जिस भी स्टेट से हैं, जैसे आप छत्तीसगढ़ से हैं तो वहाँ का लोकगीत पूछ सकता है, लोक नाट्य जो, जो मतलब नृत्य है, गीत है, जो मतलब सॉन्ग, जो सॉन्ग है फेमस, और जो डांस है वो पूछ सकता है, यही सब पूछ सकता है, या कहानी पूछ सकता है, या छत्तीसगढ़ के बारे में पूछ, आप जिस भी जगह से हैं वहाँ का पूछ सकता है प्रॉपरली अपने स्टेट के बारे में इतना तो आपको अनुभव होगा ही, तो आप वो करके जाना। बाकी जो है आपके मन में कोई भी डाउट हो तो ज़रूर बताइएगा, मैं ज़रूर हेल्प करूँगा। आप ट्वेंटी ध्यान से सुनिएगा, जो ट्वेंटी परसेंट आपका सिलेबस छूट रहा है उसके लिए क्या करना है। आप Telegram Channel join करने के बाद वहाँ से जाइएगा, अपनी यूनिवर्सिटी का इंडेक्स शेयर करिएगा, उसके अकॉर्डिंग मैं दो तीन साल का प्रीवियस ईयर या रिपीटेड यूनिवर्सिटियों का पेपर दूंगा, आप उतना कर लेना और कुछ दो चार क्वेश्चन मैं एक्स्ट्रा बता दूंगा, आप उतना कर लेना। ट्वेंटी परसेंट वो उधर से हो गया, एट्टी परसेंट इस वीडियो से हो गया, आपके हंड्रेड परसेंट हिंदी में हो जाएंगे। इससे बाहर आपको कोई क्वेश्चन देखने को नहीं मिलेगा हंड्रेड परसेंट, क्योंकि Smart Study Tech पूरे पाँच साल के प्रीवियस ईयर पेपरों का निचोड़ करते हुए फुल कॉन्फिडेंस और फुल एक्सपीरियंस और फुल प्रूफ के साथ कोई भी वीडियो और कंटेंट लाता है। फ्रेंड्स, हमारे कंटेंट कैसे लगे, हमारे द्वारा मेहनत की गई वीडियो में कैसा लगता है, एक अपना प्यारा सा फीडबैक कमेंट सेक्शन के थ्रू ज़रूर दीजिएगा, ताकि इससे मैं आपको और अच्छी से अच्छी वीडियो टाइम पे दे सकूं। ज़रूर अपना एक प्यारा सा कमेंट करिएगा कमेंट सेक्शन में। Thank you, God bless you, best of luck.